हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप भी मज़े में होंगे। तो आज हम बनाएँगे बिल्कुल पंजाबी स्टाइल, आप कह सकते हैं हलवाई वाली आलू मटर की सब्ज़ी। बिल्कुल वैसी ही बनेगी जैसे आप हलवाई के यहाँ खा रहे हैं। दूसरी सब्ज़ी बनानी बेहद आसान है, बस आप टिप्स फॉलो करें जो मैं आपको बताऊँगी। दोस्तों, खुशबूदार आलू मटर बने हो तो बच्चों से बड़े सबको पसंद आते हैं। और दोस्तों, मैं इस सब्ज़ी को बना रही हूँ खुले बर्तन में, पतीले में पका रही हूँ। आप चाहें तो इसे प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं। सेम ये रेसिपी आप प्रेशर कुक कर सकती हैं, फटाफट बनेगी, जल्दी बनेगी। लेकिन अगर आप हलवाई स्टाइल वही टेस्ट चाहती हैं तो बिल्कुल ऐसे ही पकाएँ जैसे मैं बता रही हूँ, क्योंकि धीरे पकेगी, थोड़ी देर से पकेगी, ज़्यादा अच्छी पकेगी, लेकिन जल्दी में प्रेशर कुकर में बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सब्ज़ी बनाने के लिए दोस्तों हमें क्या क्या चाहिए देख लेते हैं। इसके लिए चाहिए दो से तीन आप मीडियम साइज़ के आलू लें, उन्हें इस तरीके से मोटा मोटा काट लें। साथ में ले रही हूँ एक से डेढ़ कप छिले हुए मटर के दाने। दोस्तों आप चाहें तो ताज़े मटर ले सकते हैं, अवेलेबल हो तो सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है, नहीं तो आप अगर मौसम में नहीं है तो आप फ्रोज़न वाले मटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक से डेढ़ कप चाहिए होंगे। इस सब्ज़ी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी इंग्रेडिएंट है वो हरा धनिया, ताज़ा हरा धनिया इस तरीके से थोड़ा रफली चॉप करके रख लें। इसे हम सब्ज़ी बन जाएगी तो ऐड करेंगे, तरी में बहुत ही अच्छा जायका देगा हरा धनिया ताज़ा, तो इसे हम ज़रूर ऐड करेंगे। साथ में हमें मसाला बनाने के लिए चाहिए होंगे प्याज, तीन से चार प्याज लें, उन्हें बारीक काट लें। दोस्तों आप पिसे हुए प्याज ना इस्तेमाल करें, आप बारीक काट कर इस्तेमाल करें। तरी वाली सब्ज़ी या ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रहे हैं हम थोड़ी सी देसी स्टाइल, पंजाबी स्टाइल, तो दोस्तों बारीक कटे प्याज से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। साथ में हमें चाहिएगा लहसुन अदरक का पेस्ट, आप मार्केट वाला भी ले सकते हैं, घर पर भी दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा मिक्सी में पीस लें। टमाटर चाहिए होंगे तीन बड़े साइज़ के टमाटर लाल पके हुए, इन्हें भी मिक्सी में चला लें, तरी बहुत अच्छी बनेगी, रस बहुत अच्छा बनेगा। थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे और दोस्तों खड़े मसालों में सिर्फ तेज पत्ता चाहिए होगा, नहीं तो आप इसे भी स्किप कर सकते हैं। दोस्तों सब्जी में बहुत अच्छी खुशबू आए, जायका आए, इसके लिए हम ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर। सब्जी पक जाएगी तो हम एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे, आप ज़रूर ऐड करें। साथ में हमें धनिया पाउडर चाहिए होगा तीन से चार टीस्पून, थोड़ा सा जीरा, नमक, हल्दी तो चाहिए होगी, उसके अलावा लाल मिर्च। दोस्तों इन्हीं सादे मसालों से हम बनाएँगे बड़ी बेहतरीन हलवाई जैसी आलू मटर की पंजाबी स्टाइल सब्जी। ये बनानी बेहद ही आसान है, तो चलिए बना लेते हैं। सब्जी को दोस्तों मैं इस तरह से खुला पका रही हूँ, मैं इसे इस तरह से बड़े भारी तले के बर्तन पतीले में बना रही हूँ। आप इसे प्रेशर कुकर में बनाएँगे तो टाइम सेव होगा, आप प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं। मैं आलूओं को यूँ ही खुला गलाऊंगी, आप चाहें तो आलू जब ऐड करें मसाले में तो उसे प्रेशर कुक कर सकते हैं। इस तरह से खुला पाया जाता है, सब्जी देर से पकती है, ज़्यादा जायकेदार पकती है। और दोस्तों हलवाई कभी प्रेशर कुकर नहीं इस्तेमाल करते, वो खुला पकाते हैं, इसी वजह से सब्जियां ज़्यादा जायकेदार बनती हैं। तेल मैंने ऐड किया है एक से डेढ़ टेबल स्पून, उसमें मैं ऐड किया है दो तेज पत्ते, एक टीस्पून जीरा और साथ में दोस्तों दो से चार चुटकी आप हींग की ऐड करें। साथ ही हम इसमें हम ऐड करेंगे बारीक कटे प्याज। प्याज ऐड करें और तेज़ आंच पर इसे भून लें। हम प्याज को अच्छे से ब्राउन करेंगे। अगर आप लहसुन अदरक को काट कर इस्तेमाल कर रहे हैं तो अभी ऐड कर दें, नहीं तो पिसा हुआ लहसुन अदरक दोस्तों अभी ऐड करेंगे तो मसाला अच्छे से नहीं भुनेगा और वो लहसुन अदरक का पेस्ट है जल जाएगा। तो प्याज पहले हम ब्राउन करेंगे, अच्छे से प्याज पक जाएंगे तो हम लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे, वो भी बहुत जल्दी से पिसा होने की वजह से जल्दी से पक जाएगा।
तेज़ आँच पर प्याज को अच्छे से ब्राउन करने तक हम भूनेंगे। प्याज बहुत अच्छे ब्राउन हो गए, इससे ग्रेवी में बहुत अच्छा कलर भी आएगा और टेस्ट भी आएगा और प्याज बहुत अच्छे से घुल भी जाएँगे। अब मैं इसमें ऐड करूँ एक टेबल स्पून भरकर जिंजर गार्लिक यानी लहसुन अदरक का पेस्ट। ये मार्केट वाला एक टेबल स्पून ऐड किया, घर पर आप 10 से 15 कलियाँ लहसुन और छोटा टुकड़ा अदरक पीस कर ऐड कर सकते हैं। तो देखिए हमारा जो मसाला है बहुत अच्छे से पक गया है, लहसुन अदरक भी बहुत अच्छे से पक गया है। और इसमें हल्दी और लाल मिर्च ऐड करेंगे। दोस्तों अपनी पसंद से तीखापन आप ऐड करें, मैं इसमें लाल मिर्च दो टीस्पून ऐड करूँगी और हल्दी पाउडर बहुत कम डालें, आधा टीस्पून काफ़ी रहेगा। ज़्यादा हल्दी से कलर बहुत अच्छा नहीं आता, बहुत पीली येलोइश बनेगी। तो आप थोड़ा सा हल्दी डालें, साथ में डालें दो से तीन टीस्पून भरकर धनिया पाउडर, इसे भून लें एक मिनट तक। तो देखिए हमारा मसाला जो है बहुत अच्छे से पक गया। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। इससे पहले कि मिर्च जल जाए, सिर्फ एक मिनट भूनें। आप इसमें पिसे हुए टमाटर, हमने तीन टमाटर मिक्सी में पीस कर रखे हुए हैं, ऐड कर देते हैं। टमाटर भुन रहे हैं दोस्तों, अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें, दो से तीन टीस्पून नमक जो है इस सब्जी में काफ़ी रहेगा। तो नमक ऐड करें, अच्छे से भून लें टमाटर दो से चार मिनट तक। टमाटर दोस्तों बहुत अच्छे से भुन गए हैं, पाँच मिनट से मैंने तेज़ आंच पर भून रही थी। तड़का बिल्कुल बनकर रेडी है, कलर भी अच्छा है। अब इसमें कटे हुए आलू ऐड करेंगे और उसे तेज़ आंच पर हम पाँच से सात मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। इससे आलूओं में बहुत अच्छे से फ्लेवर आ जाएगा और सब्ज़ी बहुत अच्छी स्वाद बनेगी, आलू भी बहुत फ्लेवरफुल लगेंगे। तो आप 10 मिनट तक अच्छे से तेज़ आंच पर आलूओं को इस तरह से मसाले में भून लें। मैंने तड़के में पानी नहीं ऐड किया, आप सूखा भूनेंगी तो फ्लेवर अच्छा रहेगा। अच्छी तरह से भुनाई होती है, सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है और तड़के में और तरी में बहुत अच्छा स्वाद आता है। आलू बहुत अच्छे से भुन गए हैं, आप देख रहे हैं कलर बड़ा अच्छा आ गया है ग्रेवी का और बहुत अच्छे से सूख भी गई है। तो सब्ज़ी हमारी अब आलू जो है बिल्कुल रेडी हो गई है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद दोस्तों हम पहले आलू कुक करेंगे और उसके बाद मटर ऐड करेंगे। तो चलिए अब इस मसाले में ऐड करते हैं पानी। सब्जी में दोस्तों तीन से चार कप पानी ऐड कर सकते हैं। पानी का ऐसे अंदाज़ा नहीं है, आपको जितनी तरी चाहिए उतना ऐड करें। आपको गाढ़ी गाढ़ी सब्जी पसंद है तो कम ऐड करें। अभी मैंने इसमें तीन से चार कप पानी ऐड किया है। बाद में अगर पानी सूख गया तो मैं और ऐड करूंगी मटर के साथ। देखिए पानी में बॉयल आ गया है। अब हम ढक्कन लगाकर दस मिनट तक कुक करेंगे आलू। तो देखिए दस मिनट के लिए मैंने आलू रख दिए गलने के लिए। तो आंच को मैंने बिल्कुल कम नहीं रखा, उसे थोड़ा सा ज़्यादा रखा हुआ है। आप अगर टाइम को सेव करना चाहते हैं तो आप चाहें तो यही प्रोसीजर प्रेशर कुकर में कर सकती हैं। आप पतीले की जगह प्रेशर कुकर में बनाएं और ढक्कन लगाएं प्रेशर कुकर का और दो विसल आने तक इसे आलू को पकाएं। तो अगर आप कुकर में पका रहे हैं तो दो विसल आने तक पका लें। दस मिनट से आलू पक रहे थे तो चलिए ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। हम ऐड करेंगे आलूओं में मटर के दाने। दोस्तों जो छील कर रखे हुए थे धोकर साफ करके आप मटर के दाने एक से डेढ़ कप ऐड करें। मटर जल्दी पक जाते हैं इसलिए आलू जब हल्के हल्के कच्चे रह जाएं, बिल्कुल पक जाएं तभी ऐड करें। इससे क्या होगा, मटर मीठे रहेंगे, साथ में दोस्तों इनका कलर भी अच्छा रहेगा और ये ओवर कुक नहीं होंगे। जैसे कि आलू ज़्यादा देर लेंगे, टाइम लेंगे तो हम पहले साथ में अगर डाल देंगे तो सारी सब्ज़ी खराब हो जाएगी। आप बाद में ऐड करें।
थोड़ा सा मैंने पानी ऐड किया था सब्ज़ी में, मुझे सूखी सूखी लग रही थी। अब मैंने ढक्कन लगा दिया, वो बॉयल आ गया है। अब मैं इसे कम आंच पर दस मिनट तक तब तक पकाऊँगी जब तक आलू ना गल जाए। आलू लगभग गल चुके थे तो आप पाँच से सात मिनट लगेंगे, हमारी सब्ज़ी जो है बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगी। कम आंच पर मटर डालने के बाद आप सब्ज़ी को अच्छे से गलने तक पकाएँ। तो दस मिनट बाद ढक्कन हटाकर देख रही हूँ, मुझे लग रहा है सब्ज़ी बिल्कुल परफेक्टली कुक हो चुकी है, मटर भी बहुत अच्छे लग रहे हैं, सब्ज़ी सुंदर लग रही है। तो सब्ज़ी हमारी दोस्तों बिल्कुल रेडी होगी। दस मिनट हमने आलू पहले पकाए और बाद में पकाए तो हमारी सब्ज़ी बीस मिनट में बन के रेडी होगी। आप एक आलू को इस तरह से काट कर देखिए, वो गला हुआ लग रहा है तो यानी कुकड है। तो देखिए मटर की सब्ज़ी हमारी रेडी है, आलू मटर तरी वाले, लेकिन इसमें गरम मसाला नहीं ऐड करेंगे और हरा धनिया नहीं ऐड करेंगे तो ये कंप्लीट नहीं होगी। सब्ज़ी में ऐड करें गरम मसाला एक टीस्पून, खूब सारा हरा धनिया ऐड करें, मिक्स करें और गैस को बंद कर दें। गर्मा गर्म पंजाबी स्टाइल आलू मटर की सब्ज़ी बिल्कुल वैसी जैसी हलवाई बनाते हैं, बनकर रेडी है दोस्तों। सिंपल सब्ज़ी है और बहुत ही डिलीशियस है, खाने में बहुत ही एरोमेटिक है। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। लीजिए दोस्तों, बनकर रेडी है आपके लिए गर्मा गर्म आलू मटर की सब्ज़ी। दोस्तों बड़ी आसान सब्ज़ी है, आप इसी तरीके से बनाएंगे जैसे मैंने बताया तो बहुत ही अच्छी बनेगी। बस आप सर्व कर रही हैं तरी वाली सब्ज़ी और ऊपर देसी घी नहीं डालेंगी तो वो कंप्लीट नहीं होगी। थोड़ा सा देसी घी डाल देते हैं और सर्व कर देते हैं। दोस्तों घर पर फ्रोज़न मटर हमेशा रखें, अगर आउट ऑफ सीजन है मटर और कोई सब्ज़ी समझ नहीं आ रही हो तो आप ये आलू मटर की सब्ज़ी बनाएं। मैं ऐसे ही करती हूँ, कोई सब्ज़ी समझ नहीं आती तो मटर निकालें फ्रीज़र में से और फटाफट आलू मटर की सब्ज़ी बना दी। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये रेसिपी ईजी लगी होगी और आप इसे ज़रूर से ज़रूर ट्राई करेंगी। इसे रोटी के साथ सर्व करें, तंदूरी रोटी के साथ सर्व करें, पराठे के साथ सर्व करें, राइस के साथ सर्व करें। ये खाने में बेहद लजीज लगती है। उम्मीद के साथ दोस्तों आप ये रेसिपी जल्दी ट्राई करेंगी। मैं चलती हूँ, अपना ख्याल रखें, सेहतमंद रहें और हाँ, मेरा चैनल कुक विद मोनिका ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने सब्सक्राइब किया हुआ है लेकिन बेल बटन नहीं दबाया तो बेल बटन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नई रेसिपी जो आ रही है आपको साथ के साथ पता चलती रहे। अपना ख्याल रखें, सेहतमंद रहें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।